आप सभी जानते हैं कि मसीह मंथन बैठक कुछ दो ढाई सालों से सोशल मीडिया पर, यानी कि दो प्लेटफॉर्म फेसबुक और यूट्यूब पर लगातार खरी शिक्षाओं की जो एक मुहिम है वो हम लगातार करते जा रहे थे। और बहुत सारे लोग जुड़े देश से विदेश से, बहुत बड़ी तादाद में। आ, कुछ 28 व्हाट्सएप ग्रुप्स अभी तक हम बना चुके हैं। भारत के बाहर 18 कंट्रीज में जो लोग हैं वो जुड़ चुके हैं। उनका अलग से एक व्हाट्सएप ग्रुप चलता है, इंटरनेशनल ग्रुप। और उसके अलावा जूम पर आप लोग बड़ी तादाद में टीचिंग के लिए हमसे जुड़ते हैं। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूं कि हर 24 घंटे में 10,000 से भी ज़्यादा लोग परमेश्वर के खरी शिक्षाओं की टीचिंग को यूट्यूब के ऊपर और साथ ही साथ कुछ सात आठ हज़ार फेसबुक के ऊपर आप लोग जो हैं हमें फॉलो करते हैं। और जिसके लिए एक अच्छा मौका, एक अच्छी सुविधा हमें मिली है, और वो ये है कि अब शहर शहर, state to state, district to district, villages में हम आ सकें फिजिकली, प्रत्यक्ष रूप में, फेस टू फेस आप लोगों से मिल सकें, आपको टीच कर सकें, आपको बिल्ड कर सकें। तो इसलिए लिखा है to reach, to teach, to build. जी हाँ, मसीह मंथन बैठक मिशन ट्रिप। और इसी सिलसिले में मैं कल भी आया था और आज भी आया हूँ। एक प्रार्थना के साथ आज की जो बातें हैं आपके बीच में मैं रखना चाहूँगा और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग कनेक्ट हो गए हैं, जुड़ गए हैं और वॉच पार्टी शेयर करना शुरू करें। और नीता सोलोमन जी, अगर आप फेसबुक या यूट्यूब पर देख रही हैं तो इसका जो लिंक है एमएमबी के जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं उसके ऊपर आप ये लिंक को शेयर कर दें। और साथ ही साथ जितने भी लोग फेसबुक पर अभी हैं उन सभी को कहना चाहता हूं कि आप लोग शेयर करना जारी रखें। यूट्यूब के लोग एक और काम कर सकते हैं कि इसकी लिंक आप जिस किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप में हैं उसमें इसको कॉपी कर दीजिए ताकि वे लोग भी जुड़ सकें। जी हाँ, आइए एक प्रार्थना के साथ शुरू करते हैं। सृष्टिकर्ता पिता, तेरा धन्यवाद। स्वामी, प्रार्थना करते हैं एक बड़ा कार्य मसीह मंथन के इस प्लेटफॉर्म से प्रभु आप जानते हैं हम करने जा रहे हैं। परमेश्वर पवित्र आत्मा, आपकी स्पष्ट अगुवाई इस वक्त में हम मांगते हैं और प्रार्थना करते हैं प्रभु जी कि जिस जिस स्टेट को हमने चुना है पहले वहाँ पहुँचने के लिए परमेश्वर आपका अगुवाई मांगते हैं। जितने लोग कनेक्ट होते हैं प्रभु, सीखना चाहते हैं, कनेक्ट होना चाहते हैं, उन सभी के बीच हम पहुँच सकें, ऐसी कृपा आपसे हम मांगते हैं। आदर महिमा आपको देते हैं। ये प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। जी आ, सबसे पहले मैं समझता हूं कि आपको फिर से बता दूं, जो लोग शायद लेट जुड़े हैं, कि मसीह मंथन बैठक मिशन ट्रिप करने जा रहा है। जी हाँ, और आप सभी जानते हैं मसीह मंथन का एक ही मोटो, दर्शन, मकसद, और वो ये है यीशु की बातें सिखाना, जिसको कहते हैं खरी शिक्षा। जी हाँ, और आप जानते हैं कि ठीक तीन दिन बाद जब यीशु मसीह पुनरुत्थान हो गए, पुनरुत्थानित हो गए, रिजरेक्शन जिसको कह सकते हैं, जी उठे, उन्होंने लगातार चालीस दिन, प्रेरितों का एक तीन इसको रिकॉर्ड करता है, कहता है कि वो परमेश्वर के राज्य की बातें करता रहा। और पौलुस दूसरी तरफ Acts chapter 28 verse 30 onwards, वो कहता है कि यीशु की बातें लगातार दो साल, यीशु की बातें, यीशु का प्रचार, परमेश्वर की राज्य की बातें सिखाता रहा। और ऐसे आप टोटल बाइबल के अंदर चमत्कार और miracle, blessing, worship, time pass, इन सबसे बढ़कर मसीह के लोगों ने तब, और कुछ अभी दस टक्का जिनकी मैं गिनती रखता हूं, वो वही काम करते जा रहे हैं। तब भी किए थे और अब भी किए हैं। और इसी मसीह की देह में भारत के अंदर मसीह मंथन बैठक और ये Daniel Raj लगातार ढाई सालों से यीशु की राज्य की बातें, खरा प्रचार, साउंड डॉक्ट्रिन की बातें लगातार करता जा रहा है, करता जा रहा था, कर रहा हूं और करता रहूँगा जब तक मैं जिंदा हूँ। जी हाँ, तो उस कड़ी में हमने एक नई योजना बनाई है कि आपके बीच प्रत्यक्ष रूप में फिजिकली तौर पर आपके सामने आकर आपको टीच कर सकें, सिखा सकें, आपको बिल्ड कर सकें, मजबूत कर सकें। तो जिसके चलते हमने ये जो है थीम या जो भी बोलने लाइन हमने यूज की है, to reach, to teach, to build. जी हाँ, तो उस मकसद के साथ आपके बीच में मैं आज आया हूं। कल भी आया था, आज भी आया हूं। नाउ मुझे ऐसा लगता है कि कल कुछ लोगों को समझने में दिक्कत हो गई। आ, मुझे और हमारी जो मैनेजर हैं उनको काफ़ी कॉल्स आए कि पास्टर जी उत्तर प्रदेश में क्यों नहीं आ रहे, आ, मध्य प्रदेश में क्यों नहीं आ रहे, कर्नाटका में क्यों नहीं आ रहे, वेस्ट बंगाल में क्यों नहीं आ रहे। तो मैं आपको बता दूँ, ये रहा आपका भारत का नक्शा। जी हाँ, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, आप जानते होंगे। तो ऐसे करके ये जो लाइन है ना, जिसको कहते हैं वेस्ट, इसको, इस क्षेत्र को जिसको कहते हैं ना बेल्ट, मतलब एक पट्टे में आने वाला राज्य, उसका चुनाव हमने पहले किया है। उसके बाद हम बाकी जितने राज्य हैं जो उसके बेल्ट में आते हैं ना, मैं आपको बता दूं क्यों। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो मुंबई है ना, वो यहाँ पर है, ठीक है ना। तो मुंबई के बाद जो लाइन पड़ती है आगे, अगर मुझे गुजरात जाना है और उसके बाद राजस्थान पहुंचना होगा क्योंकि वो उसके साथ कनेक्टेड है, उसके साथ हरियाणा, फिर उसके बाद पंजाब, और फिर उसके आगे जाऊंगा तो फिर आप देख सकते हैं कि आपका अमृतसर से जो पट्टा निकलता है, बेल्ट निकलता है, वो जाता है सीधा जम्मू एंड कश्मीर तक, ठीक है ना। तो हमने वैसे चुनाव किया है। अब आप सोचिए, अगर मैं अहमदाबाद पहुंचा और फिर मुझे कोई कहता है आप कलकत्ता आ जाओ, तो कोलकाता आप देख सकते हैं वहां पर है, टोटल अपोजिट है, तो रूट गड़बड़ हो जाएगा। तो <laughs> तब जाकर हमने ये प्लान किया कि एक एक लाइन में जो बैठता है ना उसको कवर करेंगे। तो मसीह मंथन के जितने सदस्य हैं, मेंबर्स हैं, ऑनलाइन प्रीचर्स हैं, टीचर्स हैं, आप जो भी हैं, मैं आपको कहना चाहता हूं कि निराश मत होइए। मैं सब भारत के 29 राज्य को कवर करूंगा, या तो इस साल या तो अगले साल। लेकिन तब तक के लिए आप लोग जो हैं मेरे साथ में जुड़े रहें, ऑनलाइन से कनेक्टेड रहें, जूम, व्हाट्सएप, फेसबुक और आपका यूट्यूब से आप लोग कनेक्टेड रहेंगे, ठीक है ना। तो जिसके चलते जो पट्टा या बेल्ट हमने चुना है वो है ये वाला। तो सबसे पहले हम गुजरात को कवर करेंगे, उसके बाद हम राजस्थान को कवर करेंगे, उसके बाद हम हरियाणा को कवर करेंगे, उसके बाद हम पंजाब जाएंगे उसको कवर करेंगे, उसके बाद में शिमला या हिमाचल प्रदेश, फिर उसके बाद में हम सीधा ऊपर चले जाएंगे, ये देख लीजिए जम्मू एंड कश्मीर। फिर आते वक्त रिटर्न में आप देख सकते हैं कि दिल्ली पड़ेगा, उसके बगल में उत्तराखंड या देहरादून, वहाँ पे भी अगर हमें प्लान होता है, एक सिस्टर हैं उनके साथ बात करके हम वहाँ पे भी जाने की योजना बनाएंगे। फिर उसके बाद में हम आ जाएंगे मुंबई वापस, मतलब बॉम्बे, मुंबई, जी हाँ। तो ऐसे योजना हमने बनाई है। तो रिक्वेस्ट करते हैं कि इस क्षेत्र के जितने लोग हैं आपको ये बात को समझना है, और सिस्टर मीनल शिंदे और नीता सोलोमन को, क्योंकि मुझे पता चला है कि मीनल शिंदे कभी-कभी आप लोगों के लिए उपलब्ध नहीं रह पाती, उनका भी अपना अपना काम है, तो जिसके चलते आपको अब दो नंबर दे दिया गया। तो आपको क्या करना है, मीनल शिंदे को पहले कॉल करना है। अगर उनका नंबर नहीं लगता है, वो आप तक नहीं पहुंच पाती हैं, तब जाके आपको नीता सोलोमन को कॉल करना है। और पंजाब के लिए मैं आपको बता चुका हूं कि सिस्टर समीक्षा जी जो है वो हैंडल कर रही हैं। तो वापस आते हैं इसी नक्शे के ऊपर।
तो अब आपको करना क्या है, जैसे मैंने कल क्या कहा था कि मसीह मंथन के जितने भी मेंबर्स हैं गुजरात में, उन सब के लिए ये मौका है कि आप मुझे व्यक्तिगत मिल सकते हैं, जिसको मैं खुद भी मिलना चाहता हूं। व्यक्तिगत का मतलब है मुझसे आप मिल सकते हैं, मैं आपके पास व्यक्तिगत नहीं आ सकता। लेकिन अगर गुजरात के जो लोग हैं जिनकी बातचीत हम करवा रहे हैं और उनका कॉल्स आ रहे हैं, तो किसी स्पॉट पे जब हम मिलेंगे गुजरात में, आ, कौन सा महीना ये मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में, तो जिसके चलते उस लीडर को जिसको हम ग्रुप में ही डिटेल शेयर करेंगे, फेसबुक पे नहीं करेंगे, यूट्यूब पे नहीं करेंगे, हम ग्रुप में ही उसको जो है डिस्कस करेंगे। और ये भी बता दूं कि इस मीटिंग में हम बाहर के लोगों को, जो मसीह मंथन के मेंबर नहीं हैं, उनको इजाज़त नहीं है। क्यों, मैं आपको बताता हूं। क्योंकि खरी शिक्षा आप जानते हैं, हम अन्य भाषा जिसको कहते हैं जिब्रिश, ग्लोसा नहीं है, जिब्रिश बड़बड़ करना जो करते हैं ये लोग, उसको आप जानते हैं टोटल मतलब लाख टक्का हम उसको गलत बोलते हैं, क्योंकि बाइबल से नहीं है वो। और जो चीज़ बाइबल में नहीं है और जिसकी प्रैक्टिस ना यीशु ने करी ना कराई, पतरस ने करी ना कराई, पौलुस ने करी ना कराई, और उसके बाद के कलीसियाओं ने करी ना कराई, तो जिसको करा ही नहीं और कराया ही नहीं, उस बकवास को और कचरे को हम क्यों सिखाएं और क्यों लोगों को कहें कि आप इसको फॉलो करो। तो सबसे पहले जिब्रिश, यानी कि इनके हिसाब से अन्य भाषा जिब्रिश, उसको हम टोटल गलत बोलते हैं। ऐसे लोगों को इजाजत नहीं है जब मैं आऊंगा। दूसरा, हम किसी प्रकार का पवित्र आत्मा के नाम पर मजाक नहीं उड़ाते। नीचे गिराना, उठा पटक करना, रुलाना, हंसाना, उल्टी कराना, ये सारी चीजें नहीं करते, क्योंकि वचन बिल्कुल स्पष्ट कहता है कि जिस दिन हम यीशु में आते हैं, दूसरा कुरिन्थियों पांच का सत्रह, सेकंड कुरिन्थियन फाइव सेवनटीन कहता है कि यदि कोई मसीह में है, ऑफ कोर्स अगर है तो वो नई सृष्टि है, पुरानी बातें चली गई। और मुझे ये जो बाबागिरी वाले लोग, जो कैरिस्मेटिक, पेंटिकॉस्टल और न जाने इंडिपेंडेंट, ऐसे जो ग्रुप के लोग हैं, जो सो कॉल्ड लीडर्स हैं, जो उनको कहते हैं कि आपके अंदर दुष्ट आत्मा है, तो फिर प्रश्न उठता है, एक व्यक्ति उद्धार पाता है और उसको कहता है वचन कि तू नई सृष्टि है, पुरानी बातें चली गई, और उसके जीवन का सारा चीज जो उसको क्लियर करना है, मूर्ति पूजा हो, पाप हो, गलत आदतें हो, सब कुछ छोड़ दिया उसने। उसके बाद भी अगर वो व्यक्ति में दुष्ट आत्मा है तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि बाइबल गलत हुई।
और आप सभी जानते हैं कि बाइबल गलत नहीं हो सकती, वचन गलत नहीं हो सकता, गलत तो ये लोग हो सकते हैं। तो मुझे ऐसे लोगों को ये बताना है कि आपको मेरी मीटिंग में जब मैं गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, शिमला, हिमाचल, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, उत्तराखंड या देहरादून अगर आता हूं, आपके बीच पहुंचूंगा और आप मेरे पास आते हो, तो आप लोगों को इस मीटिंग में इजाजत नहीं है। ऐसे लोगों को जो पवित्र आत्मा के नाम पे उल्टा सीधा मजाक बना के रखे हुए, नीचे गिराना, उठा पटक, दुष्ट आत्मा निकालो, आपके अंदर ये है वो है, पुराना श्राप है, उल्टी करो, नहीं, ये बकवास नहीं चलेगा। और जितने मसीह मंथन के लोग हैं, मेंबर्स हैं, जिनको पता है कि मैं क्या सिखाता हूं और मैं वही सिखाता हूं जो बाइबल का वचन सिखाता हूं, वो भी कॉन्टेक्स्ट में, कहीं से उठाकर कुछ नहीं सिखाते हम, संदर्भ में और पूरी की पूरी, अ, क्या कहते हैं ना, हिस्ट्री के साथ कि क्या था, वजह क्या थी और क्यों था, ए टू जेड के हिसाब से आपको सिखाते हैं। तो अगर कोई बाहर का व्यक्ति, ऑफ कोर्स आप लोग सुन रहे होंगे, जो मसीह मंथन के सदस्य नहीं है, तो अगर आपको लगता है, आप बैठकर सोचते हैं परमेश्वर का आत्मा आपको प्रेरणा करता है कि सीखो, देखो Daniel Raj क्या बोल रहा है या मुझ जैसे दस टका क्या बोल रहे हैं आपके कानों में, इसलिए तो लिखा है इब्रानियों चार का आठ में, यदि आत्मा की आवाज सुनो तो अपने मन को कठोर मत करो, यही तो लिखा है। तो आपको अगर प्रेरणा होता है, आपका स्वागत है। आप खुद को बदलकर मसीह मंथन के मेंबर आप बनते हैं, आपका स्वागत है। और मैं तो हमेशा कहता, कहता आ रहा हूं कि हमें भीड़ नहीं चाहिए, हमको भेड़ चाहिए। हमको भीड़ नहीं चाहिए, हमको भेड़ चाहिए। क्योंकि गिदियन के पास में बत्तीस थे, लेकिन काम के तीन सौ थे, इकतीस सात सौ घर गए, आप सभी जानते हैं। और यीशु भी बहुत सटीक था, मेरे पीछे मत आओ, यीशु ने कहा, लूका के चौदह का पच्चीस और छब्बीस है। यीशु ने नहीं कहा मेरे पीछे, उसने कहा मेरे पीछे वही आए जो अपना क्रूस उठाएगा, जो अपना इनकार करेगा, जो यीशु के लिए ज्योति और नमक बनकर काम करेगा। तो हम बिल्कुल स्पष्ट हैं, हम टोटल क्लियर हैं बातों में। तो ऐसे लोगों को जो अभी देख रहे होंगे, ये वीडियो जब अपलोड होगा तो आपको बता दूं कि ऐसे लोगों को जो अन्य भाषा यानी जिब्रिश, पवित्र आत्मा का मजाक, नीचे गिराना, उठा पटक, हंसना, रुलाना, दुष्ट आत्मा या एक्स वाई जेड, इन सभी चीजों में, और दशमांश, यहूदीवाद और ऐसे ना जाने कितने नॉन बिब्लिकल कॉन्सेप्ट वाले, मिरेकल मनी मतलब चमत्कार से पैसा आ जाएगा, तेल पानी रुमाल कपड़ा, ऐसे सभी बकवास से आप लोगों को हम जो हैं कहते हैं बचो, आप अगर सुधरते हो तो आओ और प्रभु के पीछे सच्चाई से चलो। और जो चल रहे हैं उनको हम रीच कर रहे हैं, टीच कर रहे हैं और बिल्ड कर रहे हैं। तो गुजरात को आपको तैयार होना है। आपने अगर अभी तक इनको कॉल नहीं किया है तो मैं चाहता हूं आप कॉल करें। गुजरात के लोग अगर आप चाहते हैं, आप एमएमबी के मेंबर हैं और आप चाहते हैं 150 लोगों को इकट्ठा करके, 20-25 जो भी है उनको इकट्ठा करके आप मीटिंग रख सकते हैं, आपको इनको कॉल करना है। वैसे ही राजस्थान, इनको कॉल करना है। इसको पॉज करके आप नंबर ले सकते हैं। उसके बाद हरियाणा, जितने हरियाणा के लोग हैं मैं आपको सबको बता दूं कि आपको भी जो है कॉल करना है, इनको कॉल करना है और मीटिंग की योजना बनानी है। मैं जानता हूं कि राजस्थान बहुत बड़ा है, मैं राजस्थान में आ रहा हूं। राजस्थान में उदयपुर है, जयपुर है, मतलब बहुत कुछ है, अजमेर है अगर मैं गलत नहीं हूं, या अजमेर है, ठीक है ना, या तो एनीवे <laughs> तो इन सभी जगह से अगर आप मीटिंग रखना चाहते हैं प्लीज इनको कॉल करें, ये नंबर है, ठीक है ना। उसके बाद पंजाब, ऑफकोर्स आप इनको कॉल कर सकते हैं, लेकिन समीक्षा जो है वो टोटल लीड कर रही हैं, संभाल रही हैं। उसके बाद शिमला, कुछ पास्टर्स हैं शिमला में, हिमाचल प्रदेश में। अगर आप चाहते हैं इस ट्रिप में हम वहां पर आएं तो मैं आपके लिए वहां पर आऊंगा और जो कंडीशन बताया उसके मुताबिक हम आपके बीच में आएंगे। उसके बाद कॉल कर सकते हैं इनको, सॉरी, जम्मू कश्मीर या जम्मू कश्मीर, तो जम्मू से जितने मसीह मंथन के सदस्य हैं, कश्मीर के जितने सदस्य हैं, उसके बिल्कुल ठीक पास में पड़ता है, आप देख सकते हो ऊपर, आप देख लीजिएगा, ठीक है ना। तो हम सभी जगह पे जम्मू कश्मीर में जहां कहीं पे भी आप मीटिंग करना चाहें तो इस नंबर पे आप लोग कॉल कर सकते हैं और बता सकते हैं कि पास्टर Daniel Raj को हम जो हैं जम्मू कश्मीर में मीटिंग के लिए प्लान करना चाहते हैं। फिर आते वक्त नीचे रिटर्न आते वक्त मुंबई की तरफ, तो बीच में हम जाएंगे दिल्ली। तो दिल्ली के जितने लोग हैं, दिल्ली के जितने लोग हैं, एमएमबी के जितने सदस्य हैं, उन सभी को मैं बता दूं कि आप प्लान करें। दिल्ली बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, ठीक है ना। न्यू दिल्ली है, दिल्ली है, फिर बगल में नोएडा है, बहुत बड़ा है। और फिर उसके ठीक बगल में आपका देहरादून है। मैं प्लान कर रहा हूँ देहरादून का भी, एक सिस्टर है उनके साथ में बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है ना। अगर आपको अभी पता चला है तो आप ये नंबर पे कॉल करें, ठीक है। उसके बाद में उत्तराखंड, तो कुछ लोग वहाँ पे भी हैं जो चाहते हैं कि मैं वहाँ पर आऊँ, तो मैं बिल्कुल आऊँगा, ठीक है ना। तो ऐसे करके आपको जो है इनको ये नंबर पे कॉल करना है ना। अब प्रश्न उठता है कि पास्टर डैनियल कौन सा महीना आप आएंगे? देखिए, मेरी पूरी कोशिश है कि मार्च के बीच के महीने में मैं स्टार्ट कर दूं, मार्च के बीच महीने में। लेकिन जिस तरीके से रिस्पॉन्स आएगा, जिस तरीके से मीटिंग की डेट्स हमको मिलेंगी, उसके हिसाब से हम जो है पूरा कैलकुलेट करेंगे। और व्हाट्सएप ग्रुप में, मैं रिपीट करता हूं, ये जितने भी स्टेट्स हैं ना, उन सबके व्हाट्सएप ग्रुप में आपको प्रॉपर डिटेल में आपको जो है जानकारी मिल जाएगी कि कौन से तारीख में हम कौन से शहर आ रहे हैं, उस तारीख से उस तारीख तक हम उस शहर में रहेंगे, उसके बाद अगला शहर का हम चुनाव करेंगे। और ये सब कुछ डिपेंड होगा आप लोगों के कॉल इनको आने के बाद। ओके, तो मैं समझता हूं कि आप लोग ये बात को समझ गए हैं ना। इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये है कि इन सभी जगह पे मैं और मेरी टीम ज़्यादा से ज़्यादा हम चार लोग होंगे। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा चार लोग होंगे। तो ऐसे करके मेरी जो कार है, गाड़ी है एक्स you three hundred, उसमें हम ट्रैवल करेंगे, ठीक है ना। काफ़ी अच्छी कंडीशन में है, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें हम ट्रैवल करेंगे। तो मुंबई से लेकर वापस मुंबई आने तक, ये सब घूमने तक, तो डीजल का आज हम चर्चा कर रहे थे आ, कि कितना खर्चा होगा डीजल का। तो मुझे लगता है कि कम से कम पचास से साठ हज़ार सिर्फ डीजल का चला जाएगा। तो वो सब हम करेंगे, मतलब मैं करूंगा, हमारी टीम करेगी, मतलब मसीह मंथन करेगा इन शॉर्ट। आपसे नहीं लेंगे, इन लोगों से नहीं लेंगे। नंबर टू, जिस जिस शहर में हम पहुंचेंगे वहां पे जो होटल का अरेंजमेंट होगा, अगर हम रहते हैं एक दिन दो दिन, तो उसका भी खर्चा आपसे नहीं लेंगे, वो हम करेंगे, एमएमबी करेगा। उसके बाद अगर आपको लगता है कि पास्टर डैनियल आप आ रहे हो हमारे शहर में, हम प्रबंध करेंगे, हमारा घर है, जो भी है, ठीक है ना, शहर में गांव में आप रहिए, यहाँ पे रहिए, हम सब कुछ खाने का रहने का करेंगे, तो आपके आपको स्वागत है, आपको उसकी छूट है, हम उसमें आपको कुछ नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो ये एक आपके दिमाग में मैं डाल देना चाह रहा हूँ कि आपके ऊपर कोई बोझ हम नहीं डाल रहे, ये मसीह मंथन ने तय किया है, मैंने तय किया है, जो आपके ऊपर हम बोझ नहीं डालेंगे। उसके बाद मैं समझता हूँ कि जो लोग इकट्ठे होंगे उनको बात करना है, वर्शिप होगी तो म्यूजिक या फिर साउंड सिस्टम जिसको कहते हैं पीए सिस्टम, वो कहाँ से आएगा, वो भी हम साथ में ला रहे हैं।
या वो भी हम साथ में ला रहे हैं, ठीक है। साथ ही साथ प्रोजेक्टर, न्यू टेस्टमेंट की बाइबल, ओल्ड टेस्टमेंट की कुछ बाइबल और साथ में मैनुअल, टीचिंग मैनुअल जो मैं आपको बताऊंगा। ऐसे करते हुए टोटल हमारी गाड़ी के अंदर ये टोटल सेटअप के साथ हम इन सब शहरों में घूमने वाले हैं। अब आपको पिक्चर पूरी क्लियर हो गई, बात पूरी समझ में आ गई। और जिसके लिए अगर आप कंफ्यूज हैं तो आपको इनको कॉल करना है। ना अब इंपॉर्टेंट चीज, जैसे लिखा है कि हम व्यक्तिगत विजिट के लिए नहीं आ रहे हैं। जी मैं रिपीट कर दूं कि हम व्यक्तिगत विजिट के लिए नहीं आ रहे हैं। दूसरी लाइन लिखा है मकसद को समझे। मैं क्यों आ रहा हूं, क्योंकि मुझे कल बताया गया मीनल के द्वारा कि कुछ लोगों ने कॉल किया है कि भले हम तो मीटिंग नहीं करना चाहते हैं पास्टर डैनियल का, लेकिन उनको घर पर बुलाकर खाना खिलाना चाहते हैं। ये आपका प्यार है, ये आपका आ, क्या कहते हैं प्रभु के है ना लोगों के प्रति सम्मान है, मैं उसका कदर करता हूँ, लेकिन इस बारी नहीं, और मुझे नहीं पता कब होगा। लेकिन अगर मैं व्यक्तिगत आने लगा तो सोच के देखिए, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और ये जितने भी शहर हैं, एक कोने से अगर आपने मुझे कॉल किया और मैं हूँ दूसरे कोने में, तो वहाँ से यहाँ पहुँचने में शायद 200 किलोमीटर होगा, 300 किलोमीटर होगा। तो मैं डिनर लंच करने के लिए 300 किलोमीटर गाड़ी चलाऊँ, बिल्कुल बुद्धि की बात नहीं होगी, ठीक है ना। तो माफ़ी चाहता हूँ अभी से कि व्यक्तिगत विजिट के लिए हम नहीं आ रहे, हम आ रहे हैं आपको सिखाने, हम आ रहे हैं आपको टीच करने, उस मकसद से आ रहे हैं हम। तो उसको मेहरबानी करके आप लोग समझिएगा ना। एक चीज, इनफैक्ट दो चीज आपके बीच में मैं रखना चाह रहा हूं। सबसे पहले इस मिशन के लिए अगर कुछ देना चाहते हैं तो आप ये दो नंबर पे कॉल कर सकते हैं, लेकिन ये जो नीचे वचन है दूसरा कुरिन्थियों नौ सात के अनुसार वैसे देना है। किसी पे कोई जबरदस्ती नहीं है। आप देते हैं इस मिशन ट्रिप के लिए तो भी ठीक है, आप नहीं आता है देते हैं तो तो मैं वैसे ही लेके चल रहा हूं। हाँ, बस ये इतना फर्क होगा कि जो पैसे हम मिशन ट्रिप पे खर्चा कर चुके होंगे, मैं समझता हूं कि कुछ पौने दो लाख का बजट है ये टोटल, पौने दो लाख रुपए इन सभी जगहों पे ट्रैवल करना, सब कुछ करना, ठीक है ना। तो <laughs> ये तो हम वैसे ही खर्चा कर रहे हैं, लेकिन फ़र्क इतना हो जाएगा कि हमारा जो आ, क्या कहते हैं बजट है ना, इस मिशन के ट्रिप के चलते थोड़ा टाइट हो जाएगा, क्योंकि मिशनरीज को हम सपोर्ट करते हैं। कम से कम आ, मैं अगर गलत नहीं हूँ, एक लाख के आसपास हम जो है महीने में मिशनरीज को सपोर्ट करते हैं, काफ़ी मिशनरीज को सपोर्ट करते हैं। तो जिसके चलते जो है उसमें दिक्कत आ सकती है, लेकिन प्रभु भला है और वो जानता है, क्योंकि काम मेरा नहीं है, परमेश्वर का। ये एक आप मदद कर सकते हैं। और दूसरा, इस बड़े कार्य के लिए जिसको कहा गया है मिशन ट्रिप के लिए प्रार्थना कर सकते हैं आप लोग, और मैं चाहता हूं कि आप करें।
जी हाँ, आप करें, क्योंकि प्रार्थना का बैकअप होना बहुत ज़रूरी है। और आप जानते हैं कि अगर गाड़ी निकली रोड से, मुंबई से कश्मीर तक, फिर वापस मुंबई तक, तो आप सोच के देखिए, चार टायर हैं, पंचर हो सकता है, टायर फट सकता है, इंजन ब्रेकडाउन हो सकता है, रास्ते में जो उल्टे सीधे लोग मिलते हैं, झगड़े वाले, सिग्नल ब्रेक हो गया, क्या कहते हैं, टोल नाका पे, इन सभी को पार करते हुए एक एक स्टेट हमें कवर करना होगा। बहुत चैलेंजेस होगा। तो जिसके लिए मैं समझता हूँ कि प्रार्थना बहुत ज़रूरी है। और फिर उसके बाद आप जानते हैं कि हाँ, <laughs> एक और क्लियर कर दूं कि परमेश्वर ने हमको जगत की ज्योति बोला है और साथ ही साथ हमको कहा है कि मैं तुम्हारे अंदर हूं। और आपका पहला यूहन्ना चार चार, फर्स्ट जॉन फोर फोर कहता है कि जो तुम्हारे अंदर है वो उससे कई गुना बड़ा है जो बाहर है। <laughs> तो आपको ये बता दूं कि परमेश्वर ने ये काम हमें दे दिया दो हज़ार साल पहले, रीच, टीच एंड बिल्ड, इसको हम लेके चल रहे हैं इस मुहिम को। तो मैं जानता हूं कि परमेश्वर हमारे साथ है। उसके बावजूद कुलुस्सियों चार का तीन अगर आपको याद होगा तो पौलुस कहता है, निकालना इसमें उसमें किसमें भी, Colossian Colossian chapter four verse three, तो पौलुस कहता है मेरे लिए प्रार्थना करो। किसके लिए? पौलुस के लिए। मैं बीमार हूं इसलिए नहीं, मुझे पैसा है नहीं है इसलिए नहीं, मेरा हेल्थ ठीक है उसलिए नहीं। वो कहता है सेविकाई के प्रति प्रार्थना करो। मैं आपको पढ़वा देता हूं क्योंकि कुछ लोगों ने इस वचन को और भी कई वचनों को गलत तरीके से सिखाया कि देखो पौलुस कहता है प्रार्थना करो, लेकिन पौलुस ने कभी नहीं कहा कि मेरे बीमारी के लिए प्रार्थना करो। व्यक्तिगत प्रार्थना कभी नहीं दिया उसने। उसने कहा मिशन के लिए प्रार्थना करो, उसने कहा सेविकाई के लिए प्रार्थना करो। और मैं हमेशा से कहते आ रहा हूं। तो कोलोसियन चैप्टर फोर वर्स थ्री, दूसरा कोई नहीं है ट्रांसलेशन, इसमें भी नहीं है, एनीवे नो प्रॉब्लम। कुलुस्सियों चार का तीन आपको याद होना चाहिए। तो मैं समझता हूं, अगर मिलता है तो दे देना जी। तो मिशन के लिए, इस बड़े कार्य के लिए आप लोग जो हैं प्रार्थना करें। कुलुस्सियों उसका चार का तीन, आराम से, ठीक है टाइम। सो मेरी जितनी टीम है उसका फोटो हम डाल देंगे ग्रुप में, हम कौन-कौन जा रहे हैं बाकायदा उनका नाम लेकर आप जो है प्रार्थना कर सकते हैं सेफ्टी के लिए, जर्नी के लिए, गाड़ी के लिए, फाइनेंस के लिए, मिशन के काम के लिए, लोगों को जो ट्रेन करते हैं उसके लिए, जिस जिस सिटी में होंगे वहाँ की सारी डिटेल आपको जो है हम देते चले जाएंगे, ठीक है ना। देखो पौलुस क्या कहता है, कहता है कि कुलुस्सियों चार का तीन में इसके साथ ही साथ हमारे लिए भी प्रार्थना करते रहो कि परमेश्वर हमारे लिए वचन सुनाने का ऐसा द्वार खोल दे कि हम मसीह के उस भेद को वर्णन कर सकें जिसके कारण मैं कैद हूं। तो इसका मतलब है कि पौलुस ने कहा है प्रार्थना करो, किसके लिए? मिशन के लिए, ठीक है ना, जो कि हम आपको निवेदन दे रहे हैं। तो मैंने दो चीज़ें आपके बीच में रखी है। एक, मिशन के लिए आप कुछ देना चाहते हैं, आपका स्वागत है, ये दो नंबर पे कॉल कर सकते हैं। बट साथ ही साथ इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे लिए प्रार्थना करें। अब आते हैं असली मुद्दे पे, उसके बाद में मैं फिनिश करूंगा, ठीक है ना। याकूब एक सोलह क्या कहता है, देखो, कहता है कि हे प्रिय भाइयों, धोखा ना खाओ। That's it. या मैं कुछ सेकंड इसको रख रहा हूं और मैं चाहता हूं कि आप लोग इसके ऊपर फोकस करें, उसको ले लें अंदर, फिर बात करते हैं। जी, जितने फेसबुक पर हैं इसको शेयर करें, जितने यूट्यूब पर हैं आप लोग इसके लिंक जो हैं दूसरों को शेयर करें और पहुंचाएं, क्योंकि बहुत बड़ा कार्य मैं समझता हूं कि मार्च और अप्रैल में होने जा रहा है। जी, मार्च और अप्रैल, या ओके। इस वचन के मुताबिक याकूब एक सोलह, बस इतना ही लाइन है। हे प्रिय भाइयों, धोखा ना खाओ, do not be deceived, धोखा ना खाओ। Now pastor Daniel, ये वचन आप हमको क्यों पढ़वा रहे हो या क्यों रख रहे हो या क्यों दिखा रहे हो? आपको बता दूं कि आज की वर्तमान स्थिति मसीहत की बहुत बिगड़ गई है। मैं रिपीट करता हूं, बहुत बिगड़ गई है। चर्चेस को जिस चीज पे फोकस करना चाहिए था या करते रहना चाहिए, उससे कोसों दूर चली गई है, कोसों दूर। यीशु ने कभी नहीं कहा कि चमत्कार कैसे होगा वो सिखाओ। यीशु ने कहा मेरी बातें सिखाओ, चमत्कार यूं ही होता रहेगा। मरकुस सोलह का उन्नीस पढ़ लीजिए। वे निकले, प्रचार करते रहे और लिखा है कि जहां जहां जाते थे यीशु का प्रचार करते थे और प्रभु अपने चमत्कार को कंफर्म करवाता था। और प्रेरितों का आठवां अध्याय में भी यही हुआ है। <laughs> लेकिन आजकल उल्टा चल रहा है। कहते हैं कि सिखाओ मिरेकल्स कैसे होंगे, सिखाओ how to be a prophet. ये एक नया तमाशा शुरू हुआ है आजकल। कहते हैं कि प्रॉफिटिक कॉन्फ्रेंस, प्रॉफिटिक कॉन्फ्रेंस, भविष्यवक्ताओं का सम्मेलन। अब मैं पूछना चाहता हूं, इतने साल से तो कर रहे हो, क्योंकि मैं भी इसी फील्ड में रहा हूं, बीस साल से मैं भी देख रहा हूं, तो कितने प्रॉफिट तैयार हो गए? और अगर इतने प्रॉफिट आप लोगों ने तैयार कर दिए तो एक ने भी क्यों नहीं प्रोफेसी करी कि वायरस आने वाला था? या, <laughs> बात को समझा करो, ठीक है ना, टाइम पास मत किया करो। और जितने लोग जा रहे हैं उनको भी सोचना चाहिए। हाँ, कुछ लोग बोल सकते हैं कि Daniel Raj आप इतना कड़क क्यों बात करते हैं।
दूसरे शब्दों में आप है ना आ, किसी को जज कर कर क्यों बात करते? तो बेटा आपको मैं अभी बता दूं, ये तो मैं अभी बात कर रहा हूं, लेकिन जब तक मैं बात कर रहा हूं या मुझ जैसे दस तक का बात कर रहे हैं, आप लोगों को बचने का चांस है। लेकिन जिस दिन यीशु बात करेगा, that will be the final day, फिर फिनिश, रिपेंटेंस का चांस नहीं मिलेगा। तो प्रभु क्या करता है, हम जैसे लोगों को भेजता है, क्योंकि आप लोगों को भी मालूम है आजकल क्या चल रहा है। अच्छा, दूसरा और एक चीज़ मेरे को पता चला है कि मिरेकल्स को भी सिखा रहे हैं कि चमत्कार कैसे होगा। फिर पवित्र आत्मा का टॉपिक लेकर उसको सिखाते हैं how to receive Holy Spirit, उसके पांच पॉइंट, सात पॉइंट, दस पॉइंट, कॉन्सेप्ट ही नहीं समझ में आता इन लोगों का। जबकि बाइबल स्पष्ट कहती है कि जो व्यक्ति जिस दिन यीशु को अपनाता है उसी दिन परमेश्वर का आत्मा उसके अंदर वास करता है। दर्जनों वचन बता सकते हैं आपको, और उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं, लेकिन मुझे नहीं पता कि ये कॉन्सेप्ट कहां से लेकर आए हैं, how to receive Holy Spirit, जबकि होली स्पिरिट ऑलरेडी आ चुका है उसके अंदर। पुरुष हो, स्त्री हो, लड़का हो, लड़की हो, जो भी प्रभु को अपना जीवन देता है उसका उद्धार हो चुका है और उसको पवित्र आत्मा मिल चुका है। फिर ये भी आजकल कुछ सालों से चल रहा है, how to be a worshipper. Wow, how to be a worshipper, क्यों? क्योंकि जीसस ने कहीं पे भी नहीं सिखाया, जीसस ने, पीटर ने, पॉल ने कहीं पे भी नहीं सिखाया, और ये मिशन है ही नहीं कि how to be a worshipper. एक व्यक्ति जो प्रभु से प्यार करता है, पवित्र आत्मा उसको प्रेरणा देता है और पवित्र आत्मा से भरकर, ऑफ कोर्स वो भरा हुआ है, वो जब देता है that is called worship, और वो है सच्ची आराधना। फिर यहां पे सिखाते हैं कि प्रभु मुझे गीत लिखने का दान देता है। मैंने बाइबल में कहीं पे भी नहीं पढ़ा कि प्रभु गीत लिखने का दान देता है। दान नौ प्रकार के, उसके अलावा कुछ भी नहीं। तो फिर प्रश्न उठता है कि यह तमाशा कहां से चल रहा है। फिर कहते हैं कि I have born to be a musician, मैं पैदा ही हुआ हूं ताकि मैं म्यूजिक बजाऊं। वाह भैया, ये कहां है नहीं मालूम। सब कुछ सिखा रहे हैं, लेकिन जिस चीज को सिखाना है वो नहीं सिखा रहे। तो तब जाके लिखा है कि धोखा ना खाओ। मेरी ये वीडियो ये एडिट होगी थोड़ी सी, इसको आप तक पहुंच रही है। मुझे पता है कि कुछ लोग ऐसे लोग तक भी पहुंची होगी और अभी देख भी रहे होंगे कि Daniel Raj आप तो न्याय कर रहे हैं, आप तो जज कर रहे हैं, और आप मतलब मोटिवेशनल बात करो, उत्तेजना की बात करो। ऑफ कोर्स मैं करूंगा, लेकिन मिशन में तो आओ। मैं आपको उत्साह का प्रचार करूंगा, लेकिन कम से कम मिशन में तो आओ, चेला तो बनाओ, किसी को बिठाकर सिखाओ, डिसाइपलिंग करो, विटनेस करो, गॉस्पेल प्रीच करो, ऑफ कोर्स करेंगे। <laughs> इसलिए यशायाह एक चार याद आ रहा है, आइजाया वन फोर, वहां पे लिखा है कि सर से लेके नाखून तक कुछ भी अच्छा नहीं है।
तो फिर मैं दवाई ऊपर ऊपर लगाऊं या फिर उसका जो पस है उसको दबा के, दर्द होता है, अभी मेरी बातों से भी दर्द हो रहा होगा, वो पस जब तक पूरा बाहर नहीं निकलता तब तक दवा अंदर काम नहीं करता। ये भी आप लोग जानते हैं, ये तो लिखा है ना फिर। और यीशु ने कितनी बार बोला अपने प्रचार में, सावधान सावधान सावधान। या तो <laughs> इसी को हम कर रहे हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, जब तक अभी जब से स्टार्ट किया तब से तो लॉकडाउन लग गया था, लेकिन अब खुल गया सब कुछ। तो अब हम क्या करेंगे, मैं अभी तक यहाँ शूटिंग रूम में बैठ के आपको टीच कर रहा था, लेकिन अब मैं निकल रहा हूँ बाहर, आपके बीच पहुंचूंगा, ठीक है ना। और आपको ऐसी बातों से हम ट्रेन करेंगे, आपको सिखाएंगे। जो सीखेंगे प्रेज गॉड, जो नहीं सीखेंगे नमस्ते। क्योंकि यीशु तो पहले ही बोल चुका है कि लाखों की तादाद में, मतलब बड़ी संख्या में लोग जो हैं नाश की ओर, जिसको कहते हैं चौड़ा रास्ता, लेकिन कुछ चुनिंदा सेलेक्टेड लोग सकरे रास्ते में, जिसको कहते हैं नैरो वे, यीशु की बातों में, वो तो हम पहले से जानते हैं। हाँ, तो इसका ख्याल रखें। तो जिसके चलते ये सारी बातें मैंने आपके बीच में रखी है। तो मैं समझता हूं कि एक बार फिर से आपको रिवाइव कर देता हूं। Mission trip to reach, to teach and to build, ये कर रहे हैं भारत के सिर्फ इसी क्षेत्र में, बाकी क्षेत्रों में हम नहीं जाएंगे अभी, लेकिन भविष्य में जरूर जाना चाहेंगे, ठीक है। तो फिर से कहता हूं कि इन्हीं क्षेत्रों में अगर कोई मुझे एमएमबी के मेंबर्स की बात कर रहा हूं, और अगर नहीं भी हैं तो बनकर आप सही शिक्षा में आ जाइए और इनको कॉल करके आप कह सकते हैं कि Daniel Raj गुजरात आ रहे हैं, राजस्थान आ रहे हैं, हरियाणा आ रहे हैं, पंजाब आ रहे हैं, शिमला, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, दिल्ली और उत्तराखंड और देहरादून को भी मैं डाल दे रहा हूँ। इन सभी जगह पे आ रहे हैं, तो हम इनकी मीटिंग करवाना चाहते हैं सही शिक्षा के लिए। तो ये दो नंबर हैं, पहले मीनल शिंदे को कॉल करें, अगर वो रिस्पॉन्ड नहीं करती हैं, नहीं उठाती हैं, तो नीता सोलोमन जी को कॉल कर सकते हैं। याद रहे, हम व्यक्तिगत विजिट के लिए आपके क्षेत्र में, आपके शहर में, आपके राज्य में नहीं आ रहे हैं, जिसके लिए लिखा है मकसद को समझे। ये पूरा वीडियो को अगर आप देख लेंगे आपको समझ में आ जाएगा। दो चीज़ आप कर सकते हैं इस मिशन के लिए। अगर आपको लगता है कि यस पास्टर डैनियल, हम अपनी तरफ से, हम तो नहीं जा सकते लेकिन आपको भेज सकते हैं, तो कुछ रकम आप देना चाहें तो इनको कॉल कर सकते हैं और ये आपको अकाउंट डिटेल्स दे देंगे। मिशन ट्रिप के लिए जो कि बड़ा कार्य में हम करने जा रहे हैं, उसके लिए हमें प्रार्थना की आवश्यकता है। मेहरबानी करके आप लोग जो है हमें प्रार्थना में याद करें। जिस दिन मिशन स्टार्ट होगा उस दिन से।